नमुश्कार दोस्वों आप शिवी का बहुत बहुत श्वागत दोस्वों आने वाले तीन दिनों का श्व में आप शिवी के जुनकाल में शबसे बड़ा भुचाल आने वाला है जहां दोस्वों अगले तीन दिनों का श्व में बहुत बड़ी महत्पून गटना होने वाली है यह में दोस्तों आपको शमलना बह्यादी आउश्यक है जहां दोस्तों हम आप शिबी को बता दे कि अगर आप आज के इस वीडियो को अंत तक देख लेंगे तो दोस्तों अगले तीन दिनों का शिबी के लिए इशुवर का दिया हुआ वर्दा शाविद होगा जहां दोस पर एकिन नहीं करेंगे लेकिन दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि यश्मी आपको कुछ विकर्ट परिस्ततियों का भी शामना करना पर शकता है बस दोस्तों आप आज के इस वीडियो को अंत तक दिहां से दिख लेजिए आप हर मुश्य परिस्ततियों में विज़े प हुकम पाने वाला है और जो भी आज के वीडियो को अंत तक ध्यान से दिख लेगा उन्हों शिबी के जीवनकाल में अगले तीन दिनों का श्यमें बिल्कुल ही श्वर्ग जैसे जिन्दगी शुरू होने वाली है ज्या दोस्तों बहुती महत्पून वीडियो है नशी बाल आज के वीडियो में हम आपको बदाने वाले हैं आखिर आप कौन से जियों का दान कर देते हैं आखिर कौन से चीज आप किसी के कहने पर किसी को दे देते हैं जिनके वज़ेशी आपको भारी नुक्षान होता है गरों के इस्तिती बदल चुकी है और दोस्तों मां तर तीन दिन ही रह गए हैं इसलिए दोस्टों आज किस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें जै दोस्टों तो आज दोस्टों बात करते हैं पूरे विस्तार्शी दोस्टों वीडियो को बिल्कुल ही ध्यांश देखिएगा शुरबधम जो भी माता लक्ष्मी के जो भगवान श सच्चे मन से सच्चे सध्धा भावशी जै मालक्ष्मी जै श्रीरी विश्नुजी जरू लिखेगा दोस्टों धनकी दिवी माता लक्ष्मी और बैभवाव के दाता भगवान श्रीरी विश्नुजी का अश्य मशिरबाद आप शभी को प्राप्त होगा जिवनकाल के आपक श्री को बता दी कि आप लोग पिछले शुमेसे बहुत ज़ादा परिशान है लेकि दूस्तों आपको परिशानी क्यों हो रहे हैं आपके जुनकाल में अब नया मोड आएंगी जै दूस्तों इस वीडियों श्री आपको आपके जुनकाल में काफी तरक्या आएगा जै ताकि आप वीडियो को हरबार इश्चीप कर देते हैं जिए तुस्हाइब आपके जुनकाल में शमज्चाएं शिमाप नहीं होगी अप इत्तु शमज्चाएं और भी वरजाएंगे कि दुस्थों आधा अधूर आग्यान बहुत ही ज़ादा मुश्धा दायक और नुक्शा कर रहे हैं दोस्तों आप उन्हें शमझने का भी प्रयाज कीजिएगा जीएंदोसों तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों आप शुब को बता दें कि अपने पुछले कई श्रेशाएं बढ़ गई हैं बहुत शारी प्रिशानी आपके जुनकाल में लंबे शमे से चल रही है अब दोस्तों आप शबी को बता दी कि आपने पिछले शमे बहुत अच्छा मेहनत भी किया था और उनका प्रिडाम भी बहुत अच्छा था और पिछले शमे की जो इस्तिति थी आपको अभी की स्तिति बहुत य अच्छी थी जह दोसं आप आप को बिता दें कि पहले आपके जोंकाल में कारी था रोजगार था पहले आप जिसकार को करते थे दोसों ने में आपको शुखल दाई की प्राप्ति होती थी लोग घर परिवार के लोग आपको फ daar दोसों अभी के दौर में आपके बहुत शारी शत्रू बन चुके हैं बहुत शारी अपने लोग ही आपके उपर शडेंत्र कर रहे हैं आपको नीचा गिराने की वह कोशिश करते रहते हैं आप आगे बढ़ रहे हैं आप अपने चुनकाल में शपल हो रहे हैं दोस्वों यह चीज उनकी आँकों में चुढती है।esis हमेशा वो कुछ नो कुछ नएया शणेंत्र, रस्ते रहता है। जिनसे आपके कारिभन Capital हो जाये। जिनसे आपका मस्तिक्स में विश्यवतात इस्तिति प्रकट हो जाये। जिन शे दोस्तों आप अपने कार्यों को खुद ही मोड ले आपका मती को वो छिन्री भिन्र करना चाहता है दोस्तों बहुत शारी शणेंतर आपके उपर या लोग कर रहे हैं पीछले स्रमे जो लोग आपके साथ थे या श्मी वो लोग आपके दुश्मन बन गए हैं दोस्वों श्रम में आपके लिए बहुत ही प्रिशानी दायक है लेकिन दोस्वों हम आप शुब को बता दें कि इनमें रोने शे कोई भी आपका काम नहीं बनेगा दोस्वों ये लोग शत्रू बने हैं तो दोस्वों इनमें आपका ही कारण है दोस्वों आप अपनी ही वज़शे अपने जुनकाल में शंकट खड़े किये हैं दोस्वों इस बात को आपको मनना होगा दोस्वों पिछले कईश में से ये लोग आपके शात रहकर आपके उपर दोस्वों बहुत शारी तांतर किरियाएं किये ही आपके हैं घर्चे दोस्वों ये बहुत शारी शमान ले जाकर आपके उपर इन्होंने काला जादू किया है बहुत कुछ ये लोग आप शे मांग लेते थे और दोसों आप इन्हें अपना कह कर दे देते थे और दोसों उन्हें शब्सीजों को लेकर बहुत शारी शक्तियां आपके पीजे छोड़ दिये हैं जिनके कारण दोसों आपका कारेभार भी भंग हो गया है जिसे आपका वैपार भी पूरी तरशी ठप होने वाला है या फिर किशी का तो हो भी चुका होगा लेकिन दोस्तों हम आप शिबी को बता दें कि वक्त अभी भी आपके ही पाश है जिहां दोस्तों इश्वर के शात जो भी वैक्ति जुड़ जाता है उनके जुनकाल में शुमश्याई कभी नहीं आती दोस्तों इस बात को आप ध्यान में रखियेगा दोस्तों हम आप शुबी की थोड़ी शी जिवरकाल के आपके शुभाव की बात करें तो दोस्तों आपका शोबाव हमेशा शबी के परती अच्छा रहा है आप दोस्तों किशी के परती अपने अंदर कोई बुरा ख्याल नहीं लाए हैं और नहीं दोस्तों किशी की छती पहुंसाने के बारे में आपने कभी शोचा है दोस्तों आप दोस्तों के तरक्षे कभी न जलते हैं दोस्तों आप चाहते हैं कि आप जिसे शफल हुए हैं लोग भी अपने जुनकाल में शफल हमें उनसे क्या दोस्तों वो लोग अगर मेहनत करते हैं तो वो अपने जुनकाल में शफल होते हैं दोस्तों ऐसी श्वक्ष धर्नाएं आपकी राशी की लोगों के जिवन काल में होती है लेकिन दोसों वहें कुछ विप्रित बुद्धी के लोग विप्रित अत्माई के लोग जो कि दोसों अपने मन में बहुत शारी बुरी ख्याल लाते हैं और आपके ही श्रात रहे कर दोसों आपके ही छती करने का प्रयाश करते रहते हैं तो दोसों अब आपको कुछ शम्हलना है अब दोस्तों आपने जो भी गलती की है दोस्तों उनका पस्तावा बिल्कुल भी नहीं करना है क्यों दोस्तों भगवान श्री किष्ण ने कहा है कि जो भी गलती तुम्हें हुई है वो तुम्हारी गलती नहीं तुम्हारे जिवन में जीने का तुम्हें ए आपको चलना है जिनसे आपको कुछ ना कोई शिखना है जिया दोस्तों जो लोग पिछले श्य में आपके शाथ रहकर आपके शाथ चल किये हैं आपको धोका दिये हैं आपको नुक्षान पहुंचाने के बारे में सोचते हैं तो दोस्तों अब आपको शावधान हो जाना है ताकि दोस्टो कोई भी ब्यक्ति, कोई भी इन्षान आपको जहती ना पौँचाशकिंगे, आपके उपर कोई भी एशी सडिंदर ना करशकिंगे, जिनसे आपका नुक्षान हो जाए, जिनसे आप शंकट में आज़ाए, तो दोस्टों एशिक कौन से का रहे हैं, कौन शी विधी हैं, कौन शी उपाई हैं, शबी के बारे में हम आजकी इस वीडियो में बहुती विश्तार तरिकी शिभ दाने वाले हैं जियां दोस्तों इसलिए आज के वीडियो को आप अंतर तक और भी देखी लेजीगा दोस्तों ध्यान रहें जो भी जातक यहां तक आए हैं वो बिल्कुल ही यहां से मत जाये गवर्ण दोस्तों आप शेवी की जुनकाल में खाली हाथ ही रह जाएगा दोस्तों ग्यान आप शिब को बिता दें कि अब आपको अपने जुनकाल में खूछ चेजों का दान किशिवी विव्यक्ति को भूल कर भी नहीं करना है दोस्तों अकस्तर जो भी शत्रू होते हैं जो भी दुश्मन होते हैं वो दोस्तों आपके कारें को भंग करने के लिए भिविन परकार के कारी करते हैं जब दोस्तों उनसे शबी कारें नहीं होते हैं तो दोस्तों वो काली शक्तियों का परियोग करते हैं दोस्वों बुरी शक्तियों का परियोग करते हैं और उसके लिए दोस्वों बुरी शक्तियां तभी काम करते हैं जब आपका वस्तु उनके पाशू जिया दोस्वों इसलिए कोई भी वस्तु वे आपके घर से मांग के ले जाते हैं और दोस्वों आप उन्हें दे देते हैं तो दोस्वों कौन-कौन से चीजे हैं जो कि आज शे आपको अपनी उनकाल में किशी को भूल कर भी नहीं देना है जिया दोस्वों इसलिए अजकि इस वीडियो को आप अपनत देहिएगा दोस्वों इस वीडियो का शिर्षक मातर तेन दिन रह गए हैं इसलिए हैं कि दोस्तों यह बुरी शक्ती फिर्शी आप शिवी के जिए उनकाल में आने वाली है और आप शिए कुछ ना कुछ यह मांगने वाली है और दोस्तों यह जो लोग हैं यह जो आपके अपने लोग हैं जो शड़ेंतर करते हैं जो आपके घर में आकर आप शिवी जो बस्तू म मांगते हैं दोस्तों आप उन्हें देते हैं कौन से चbre भूल कर भी नहीं देना है जिए दोस्तों तो दोस्तों हम आप शिभी को बिता दी कि शब्शे पहला गलती अब आपको भूल कर यह नहीं किरनी है कि दोस्तों जो भी आज के चैनल पर नए हैं जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो दोस्तों शब्शे पहले आप बुरे शक्तियों के शाथ रहते उनके ख्यालात भी बुरे होते ही और दोस्तों जो लोग अच्छे चीज़ों के शाथ रहते उनके ख्यालात भी उनकी विचार उनकी आने वाली शक्तियां भी शकारत्मक होती है दोस्तों इस चैनल में हमेशा आपके राशी के शकारत्मक वि हुआ सिधर कौन से चीजों को आपको किशीकों विदान नहीं करना है तो दोसनों शरक प्रतपन बातों का भूंत कर भी जो से रदन्दाज ना करें इन्हें अंदेखा ना करें जो बात हम आपको बताने वाले हैं दोस्वों सबसे पहला चीज है जिने आपको भूल कर भी किशी को नहीं देना है वो है दोस्वों आपके घर की रुपिये दोस्वों घर का रुपिया पेशा अगर आप किशी को भी शाम क से नाराज धाती हैं डोसरों शाम के शमें दोस्तों कभी भी किष़ी को आप भूल कर भी पेशों का दान ना किजीगा दोसों इने आपके घर्षी माता लक्ष्मी ही चली जाएंगी शांके बाद अगर आप किष़ी को धनर देते हैं चाहे दोस्तों वो कितने भी बड़े बुरी परिस्तियों में हो लेकिन धनका वय आपको बिल्कुल भी शाम के बाद नहीं करना है नहीं आपको धार देना है जडिया दोस्टों धन भी दोस्टों आप श्रुप को बता दनी की मातल लक्ष्मी है और अगर आप उने किशी को शुर्यास के बाद दे देंगे तो दोस्तों अपने ही आतों शियाव अपने भागे को किशी और को दे रहे हैं इसलिए दोस्तों आप भूल कर भी अपने जुनकाल में यह गलती ना करें दोस्तों बहुत शार इशी लोग होते हैं जो अपने जुनकाल में ये गलती किये हैं कि शुर्यास्त के बाद भी उन्होंने ये धन को मातालक्षमी को हिया अपने घर्शी विदा कर दिये हैं तो दोसों एशी गलती ना करें अगर आपने एशी किये हैं तो कौनशी उपाय आपको करना चाहिए दोसों आगे बात करने वाले हैं शाधिशाध दोसों हम आप शुवे को विदा दें कि शुरीयास्ट के बाद भी आप शिवी को किशी को दूद नहीं देना चाहिए दोस्वों आप शिवी को बता दी कि दोस्वों दूद का शमन्स सीधे शीधे भगवान श्रीडी विश्नुजी से और माता लक्ष्मी जी से है और दोस्वों जो भी वेक्ति एशा करता है जो तिश शास्त के नुशार शुर्यास्त के बाद यदि आप किशी को भी दूद देते हैं तो दोस्वों माता लक्ष्मी आपके जुनकाल से रुष्ट हो जाती है और दोस्वों घर में कभी बरकत नहीं होने लगती है बरकत पूरी तरशे खत्म होने लगती है आपके घर में बिल्कुल भी दोस्वों बरकत नहीं रहती दोस्वों इस बाद के आप ध्यन रखें तो दोस्वों आज के बाद शुर्यास के बाद किशी को भी दूद ना दे जियां दोस्वों अगर आप दूद का वाईपार करते हैं मातालक्षमी इन से रूट जाती है, तो दोस्तों, अपने जोनकाल में बस आप इन सभी का ध्यान रखें, दोस्तों, यश में भगवान शृरी बिश्नो जी और मातालक्षमी आपसे रुष्ट ना रहें, इसलिए दोस्तों, आप इन सभी बातों के ध्यान रखें, शादिशा दोस्तों हमाग शुर्यास के बाद आपके शुर्यास के बाद आपके शुर्यास को हल्दी भी ना दे जिया दोस्तों दोस्तों जोतिशास में हल्दी का शमन शीदे शीदे गुरूशे है जिया दोस्तों और हल्दी का शमत जब गुरू शे है तो दोस्तों गुरू धन के कारक होते हैं जिया दोस्तों अगर आपके गुरू कमजोर हो जाती है तो दोस्तों आपके पास धन वेवो की कमी होने लगती है शमाज में आपका मान शमान नीचे होने लगता है लोग आपकी भावनों की कदर करना भूल जाते हैं दोस्वों बहुत शारी आपके जुनकाल में शंकर इससे आने लगता है तो दोस्वों भूल कर भी आप शुर्यास्त के बाद किशी को हल्दी का दान न करें दोस्वों चाहे वह कितना भी हांत माँ जोड़े कितना भी आप शी मांगे लेकिन दोस्वों भूल कर भी आप इस शिच का दान न करें दोस्वों होश रखता है कि आपके ही शत्रू शुर्यास्त के बाद जान कर ये चीज़ें मांग रही हो ताकि दोस्वों इने लेकर वह अपने जुनकाल में वह शक्तियों का परियोग करके आपको दोस्वों नुकसान पहुचाई दोस्वों बहुशारेशी तांतरिक है जो कि दोस्वों आपके घर के चीज़ों को ले जाकर शमजान घारत में तांतर किरियाएं कर देती है और दोस्तों उसी चीज से वे भूत वे शाया आपके पीछे चले आती है आपके घर चले आते है और आपके घर परवार को दोस्तों कश्ट देना शुरू कर देती है तो दोस्तों भूल कर भी आप इन सब चीजों का दोस्तों यश्में दान ना करें जैंदोस्क्त कि आप शविग को बता दें कि शत्रो करते हैं इसलिए रहा है इसलिए दिश्च में आपको अगर अपने गरू को कमजोर्ण कमज़ोर नहीं होने डिना है तो दोस्तों में लहशुन और रुप्याज का शमद कि शे माना जाता है तोसों के तुशे माना जाता है दोसों के तुगर हमेशा जादू डोना शे वो ये ख़दरोंज करोंध होती है जिसके जुनकाल में केतू गरः परवल हो जाए तो दूसमान उनकी जुनकाल में नुक्शान बहुत जल्दि आती है बहुत ही कारबार उनके बिगड़ने लगते हैं उनके उपर अंतरी क्रियाओं का अशर बहुत ही कुछ लोग एशे होते हैं जिनको भूतों का शाया बहुत ही जल्दी आ जाता है डर बहुत ज्यादा लगने लगता है दोस्तों इनका वज़ा यही है कि आपका केतु आपके उपर परवल हो चुका है इसलिए दोस्तों आपको बता दें कि भूल कर भी आप शाम के बाद किश को उधार मत देजेगा दोस्तों अगर आप दुकान दार हैं दुकान चला रहे हैं तो दोस्तों आपके लिए कोई बात नहीं है लेकिन दोस्तों घर शे दोस्तों इसा बचीजों का दान किशी और को मत देजेगा कोई कितना भी मांगे दोस्तों आपको भूल कर भी मत शिबी के जुनकाल में टोने टूटके हो शकते हैं इनसे दोस्वों आप शिबी का नुक्षान बहुत ही ज़्यादा होगा इसलिए दोस्वों इस बात कैदा रखें और खास कर दोस्वों आप देखेंगी कि रविवार के दिन तो लोग इन सबी चीज़ों को बहुत ही ज़् जिएगा जिए दोस्वों आप शिबी को बता दी कि एशा करने से शाथिशाद घर से बरकत भी चली जाएगी और आरिस्तितिती भी खराब हो जाएगा धनकी दिक्कत आएगी जिए दोस्वों शम्य आपके हाथ में है इन्हें दोस्वों आपको शमाल कर रखना होगा और ये शबी गलती आपको भूल कर भी नहीं करना है जिए दोस्वों शाथिसा दोस्वों हम आप शिबी को बढ़ा दें कि आप यहाँ चीज देखेंगे कि बहुत शारी लोग एक दूसरी के रूमाल का परियोग करने लगते हैं दोस्वों एशा करने से उन दोनों की 20 तनाव पैदा होता है और वा पेशे के नुक्षान को भी जिलते हैं जिया दोस्वों किसी का रूमाल का आप यूज करते हैं परियोग करते हैं तो दोस्वों आप शी मद्वेद होने की शमावना बहुत ज़्यदा परवल हो जाती है और दोस्वों दोनों की बीच पेशों का भी दिक्कत आने लगती है पहुत शर्ष शमोना इन से परवल हो जाती है शुर्यास्त के बाद कोई भी व्यक्ति आप शेद धन मांगे तो दोस्रों भूल कर भी उधार ना दें एशा करने शे मातालक्षमी नराज हो जाती है आपका घर्षे धन वापस चेल जाती है इनकी शमोन दोस्रों घर्षे धन की जो इस्तिती है वो बिल्कुल ही कम हो जाती है कर्ज में बडुत्री होने लगती है इसलिए सुल्यास की बाद आप किशी को भी धन ना दें अजिये दोस्रों आप शुबह देशकते हैं कोई दिकत नहीं है दोस्रों शादि-शाद आप शुबह को लेते हैं दोज़ुыл करने क्या लवाकित हैं योज़वनाण दोज़ा दिचिद्म में करें हैं टीन वार्थिक मिलत करेंस शोल गषग इसको द्रहुवेता हैं जाएंगी और दोस्तों वास्तों शास्त के हुशाप से ये बहुत इबड़ा नुक्षान का कारक है और दोस्तों बहुत शारी लोग इश्य कारी करते हैं इसलिए दोस्तों आप शिवी को बिदा दें कि कोई अगर वह चीज पहना है तो आप भूल कर भी मत किजिएगा मत पह दोस्तों का आप ध्यान रखें शादिशा दोस्तों शुर्यास के बाद अगर कोई आप शेट नमक मांगने आजाए जे दोस्तों तो दोस्तों आप शाप साप इनकार कर दें इनमें ही आपकी भलाई है दोस्तों नमक को उधार देने शेए घर की जो है बरक्कत चली आती है शुर्यास के बाद किशी को भी नमक उधार ना दे इसे दोस्तों आपके जुनकाल में बहुत शारी दिक्कत आती है कारबार में जो बिस्तिती अच्छी चल रही है दोस्तों वह रुख जाएगी नए कार की शुरुआत कर रहे हैं तो दोस्तों वह अभी शुरू नहीं हो पाएगी शुरू होने से पहले विवाब बंद हो जाएगी दोस्तों इसलिए इन शबी बातों को आप धियान रखें जे दोस्तों शाथिशा दोस्तों आप शबी को बता दी कि इनसे कर्च की शमस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है जे दोस्तों अगर आप किशी को पेशे उधार दिये हैं तो दोस्तों वह फेशा फजाता है वह वक्ति आपको वापश नहीं करता पेशे की शमस्याई यह नमक शे बढ़ जाती है तो दोस्टों इस बात का बिल्कुल याव ध्यान दखिएगा शादि साथ दोस्टों आप शेभी को बता दें कि इनके बाद आपको कौन से चीज़ों का ध्यान रगना चाहिए दोस्टों कोई भी कोई वस्तर पहनता है दोसों उनके पहने वस्त्र को आप बिल्कुल ही ना पहने इशे दोसों आपके औरा उनके औरा में बुरा परभव डालती है दोसों कहा जादा है कि जोवेक्ति शामने होता है उशे साथ खड़े होने शे उनकी पोजिटिव एनर्जी हमारे अंदर आती है इशे परकार दोसों वास्तो शास्त के नुशार और हमारे धर्म शास्त के नुशार आप किशे के पहने कपड़े को बिल्कुल ही मत पहनिएगा इशे आपके अंदर अच्छी एनर्जी रहेगी और आप उनकपड़ों को पहनते हैं तो दोसों आपके अंदर बुर एनरजी का अशर रहेगा और हमेशा आपको अश्यपलताएं और दुरुभाग हांत लगेगा तो दोसों इन बातों का ध्यान रखें जिये दोसों किशी के पहरे घड़ी का भी परियोग आपको नहीं करना है जिये दोसों अगर आप यश्या क दोसों किश्मत बहुत भार खराब हो जाती है बहुत शारीकार आपके हाथ में आते आते बिगड़ जाते हैं बंटे-बंदे काड रुक जाते हैं दोसों इन्हीं शब कारण दोसों किशी और के उपियोग की हुए वस्तों को अगर आप अपने जुनकाल में उपियोग करत है जिए दोसों हम आप शुम् Smooth को बता दे कि हमें हमेशा भगवान के दीवेजा children को रखना चाहिए उषके लिए हमें हमेशा किर्टिग bharal को हमेशा धन्यवाद करना चाहिए आपने जो भी हमें दिया है हम उषकी आपका धन्यवाद करते ही हमेशा उसके लिए भारी रहेंगे अजिया दोस्तों इश्वर जो भी हमें देता है हमेशा सो शमजकर ही देता है जो हमारे लिए अच्छा है वह ही देता है और दोस्तों उन शब चीज़ों को नकार कि आप किशी और चेग मांग लेते हैं और दोस्तों उन शब चीज़ों को आप शिवी को बढ़ा दे कि जोवी लोग अपने जुनकाल में इश्यकार करते हैं कि जुनकाल में बहुत ज़्यदा चिंतित रहते हैं शाथिशा दोस्तों आप शिवी को बढ़ा दे कि अब आपको अपने घर में भी कुछ वस्तों को नहीं रखना चाहिए इनसे भी जुनकाल में बहुती दरिदरता आती है, घर में पेशों की शमश्या आती है, बहुत परिशान हो जाते हैं जियें दोस्तों अगर आप उपने घर में टूटे हुए बरतन को रखते हैं तो दोस्तों आपके जुनकाल में आप दुरभागी को उपने जुनकाल में ला रहे हैं इस बात का धिन रखें दोस्तों वास्तु सास के अनुशार जिनके भी घर में टूटे बरतन होते हैं दोस् दोसों शाम किशमे खाना पीना होने के बाद घर के बेशिन में जूठे बरतन को को रखते हैं दोसों आपके किच्चन में बाश करने वाली अनपूर Contin ा देवी दोसों वो आपके रूषल हो जाती है और धन की दिकत के शाथ साथ आपको दोस्टों अनकी भी दिकत होने लगती है इसलिए दोस्टों इस चीज़ों का आप ध्यान रखें मातल लक्षमी अगर आपके जुनकाल से रुष्ट हो गई है तो दोस्टों आपको बश इनी सब बातों का देर रखना है कि गलती आप यह हुई है दोस्टों आप ऐसे चीज़ को बिलकुली ध्यान में रखेंगा शाथ साथ दोस्टों आप शबी को बता दें रात में ही नहीं दोस्वों दीन में भी आपको किशी को ये सब चीजे नहीं देना चाहिए दोस्वों अगर आप दान करने के प्राती हैं अगर आपके जुनकाल में खुशकवरी मिली है आपको शफलताई मिली है और आप चाहते हैं कि किशी व्यक्ति को कुछ दान कर दें दोसों शब्से पहले उश व्यक्ति को आप भोजन कराईएगा दोसों ये नहीं कि दोसों आप रुपे पेशी को दे दिये और भेज दिये दोसों अगर आपके घर में कोई व्यक्ति आया है कुछ मांगने के लिए आया है तो दोसों उन्हें शरुपर्तम आप भोजन गरहन कराए शाधिशाध दोसों आप उन्हें नए वस्त्र दिये और दोसों उन्हें नए कपड़े को देकर शाधिशाध दोसों उन्हें प्रणाम करके बिदा कीजीगा दोस्तों आक्षिवी को बिदा दे कि हिंदू दर्मे हमेशा देवी देवता इनी सब चीज़ों से अपने भक्तों की प्रिक्षा लेते हैं जो जो भक्त ऐसे करते हैं उनसे इश्वर प्रशन होते हैं और जो लोग उन्हें दूतकार देते हैं जो लोग वह मांगने आते हैं तो तूटे चपल खराब ववस्तर उन्हें दान कर देते हैं तो दोस्वे इंशे इश्वर काफी नाराज हो जाते हैं और इश्वर उनके जुनकाल में कभी भी खुश नहीं रहती जिनसे घर का परभाव नकारत्मक होने लगता है और दोस्वे उनके जुनकाल में नकारत्मक शक्तियां बढ़ जाती हैं नकारत्मक परभाव अशर करने लगता है इसलिए दोस्वे अब आपको अपने जुनकाल में ये शव गलती भूल कर भी नहीं करना है अगर आप किये हैं तो दोस्वे कोई बात नहीं बश आपको क्या करना है कि आ आदिशा दोस्तों आप शबी को बता दी कि अब आपको अपने जुनकाल में कौन से इसे चीज़ों का दान नहीं करना चाहिए जिन से आपका घर की जो इत्ति है वो बिल्कुल ही खराब होती है बुरी शक्तियां आपके घर में वास करनी लगती है जिया दोस्तों तो दोस्त आप शिबी को बता दें कि अब हो जाएं शावधान अगर कहीं से कोई वस्तु आपको फ्री में मिला है कोई गिप्ट किये है तो दोस्तों ये आपके किश्मत का धन है आपके भागी का धन है जो दोस्तों आपने अरजित नहीं किया था और किशी और ने आपको दिया है च गिफ्ट अगर आपको अच्छा ना लगे तो दोसों आपको उने किशी और को दे देते हैं, ये गलती भूद कर भी आपको नहीं किरनी है, इसे दोसों आप अपनी किश्मत पर श्वेंग ही ठोकर मारते हैं, आप अपने भागे को श्वेंग ही खराब करते हैं, जिया दोसों जो निश्य लिए आप भोद Kambi यह गलती अब मत किरे के अपने जूनकाल में जियां दोस्तूं बहूड शारी एशी लोग होती है जो लोग एशी करते हैं और जूनकाल में देवता भी उनसे डूश्ट हो जाते हैं जिया दोस्वं इसलिए ऐस सब गलती अब ना करें अगर आपने ये गलती किये हैं अपने करमों के फल को ही ठुकराए हैं तो दोस्वं आपको शनिवार के दिन काले कूत्य को रोटी खिलाना है शनिमंदर में जाकर दोस्वं आपको शर्षों का तेल अर्पित करना है भगवान शनि के लिए दोस्वं आपको शनिमंत्र का जाप करना है दोस्वं शनिमंत्र है ओम शन शंच्राय नहमा दोस्वं इस्टमंत्र का आपको एक माला जाप शनिवार के दिन करना है इसे दोस्वं आपके कर्म फलदाता भगवान श उसलिए भी जैवान भी आपको सूठकरा मिलेग़ ख़िब न दोसं ऍसे आप आप्षव को बता दें किवरा आपके बात की स्वाट किया कि आपने अपने ज़मकाल में शाम की बाद किशी को भी कुछ इसे वस्त्यों का दान किया है जो कि दोस्टों वर्जित है तो दोस्तों इन से जुटकारा पाने के लिए आपको शुकरवार की दिन माता लक्श्मी के लिए दोस्तों किशी भी गरिब व्यक्ति को कपड़े का दान कर दें अन का दान कर दें जिया दोस्तों ध्यान रखेगा वो शुकरवार की दिन हो और दोस्तों कोई ना मांगे तभी दान कीजिएगा दोस्तों आप भुला कर जो भी अश्योगी व्यक्ति है अगर आप इशा करते हैं तो माता लक्ष्मी आप शीप प्रशन हो जाएंगी और साथ शाथ दोस्वों छोटे चोटे कन्याओं को दोस्वों आप वस्तरी भी दिजिएगा उने पेशे दिजिएगा दोस्वों शीप माता लक्ष्मी और अन्पुरुना देवी दोनों ही प्रशन होती है तो दोस्वों आप इन उपाये को किजिएगा आपके जो भी दुरुभागे हैं जो भी आपके हाथों गलती हुई है वे शारी गलतियां दोस्वों शीगरे ही खत्म हो जाएंगी और आप फिर शे आप शेबी के जुनकाल में माता लक्ष्मी और अन्पुरुना देवी जी का वाश होगा शादिशा दोस्वों आप शेबी को बता दें कि जब आप इन सब चीज़ों का दान करती हैं तो आपके जुनकाल में बहुत आई करजा आजाता है दुश्मन पहिशान करने लगते हैं बुरी शक्तियां आपके उपर छोड़ने लगते हैं क्यों दोस्वों आपने हैं उन्हें इन सब चीज़ों का दान किया है तो दोस्वों इनकी इन से चुड़कर अपाने के लिए आपको कौन से हुपाहई करना चाहिए दोस्वों आपको मंगलवार या फिर श हुनिमान चलीशा का पात करना चाहिए शांति से दोस्वों ये क्मठ आपको मंगलवार को मिलाकर शाद करना है औरनो का या और हमनवन चsource का मांगनी है और दोस्वों?!" रскषा के लिए महाबली हर्माणजी से प्रात्ना करना है। दोस्नों आपके जॉन काल में जो भी बुरी श्क्टियां है जो भी बारदाय हैं वे शबी तूट जाएंगी और फिर यहाप शिवे का जीवन मुक्त हो जाएगा और आप अपने जुनकाल में खुशियों को देख पाएंगे घर प्रिवार की जो भी जरुत बंद की चीज़े हैं उन शबी को लापाएंगे घर प्रिवार बिल्कुल ही खुश रह जाएगा आपके जुनकाल से करज का भी बोज उतर जाएगा आपके जुनकाल में दोस्तों जो भी संकट समशाएं वो इशारे खत्म हो जाएंगे और शादिसा दोस्तों आप शेवी को बता दें कि आप पिछले कईश मेशे धन की शमशाएं से जुड़ रहे हैं जो दोस्तों आपके धन में बादा कड़े कर दिये हैं धन आने की शमवन आपकी रुख गई है तो दोस्तों आप ध्यान रखेगा कि मंगलवार की दिन हनुमान मंदिर में जबाद जाते हैं तो दोस्तों सुंदर कांड़का भी आप पाट कीजिएगा और शादिसा दोस्तों आप शेवी को बता दें कि गरिबों में आपको जो भी परशाद है उन्हें बार्टना है और हनुमान जी की कृपा प्राप्त करने के लिए दोस्तों आप शिबी को ये उपाय कमशी कम शाथ मंगलवार तक करनी है जी है दोस्तों और हम आप शिबी को बता दें कि दोसवों जब्ही आफशबी की जुनकाल में कोई शाय वकती आता है, तो दोसवों उनकी मदद करने साफ बिल्टी ही ना चुकें, अगर आपके पा सकी है तो आप उन्हें ज़रूर ही मदद किजिएगा, और अगर नहीं आपके पास कुछ है, तो दोसवों आपने मुख ख कारिख करते हैं जिनसे वो उनके देख शकें। हलाकि कि और राव है आपके मंतान सभी को जानते हैं. लेकिन वह भी स्टति ही आपके जुनकाल में ऐसी होती है दोस्वों इन शबी बातों को आप धियान में रखिएगा तो दोस्वों इन शबी चीज़ों का दान भूल कर भी आपको अब उशे नहीं करना है इनसी दोस्वों आप शबी की जुनकाल में खुशियां शुक्षमर्दी सब रहेंगी तो दोस्वों फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शबी का धन्यवाद आप शबी का दिन शुब हो मंगल मैं हो